नमस्कार दोस्तों, मैं आपका चंदा मामा आपको स्वागत करता हूं अपने चैनल Iamchandamama पर। और आज हम देखने जा रहे हैं PIKLU AUR BACHE KE DUSHMAN की कहानी चंदा मामा की जुबानी। तो चलिए चलते हैं कहानी की ओर। पिकलू इधर उधर घूमता हुआ अपने बस्ती से बहुत दूर निकल आया था। रात को अंधेरा धीरे धीरे वातावरण में फैलना शुरू हो गया था, इसलिए वह वापस लौटा और बस्ती की ओर चल पड़ा। सुबह शाम जंगल में दूर दूर तक घूमना पिकलू की आदत बन गई थी। वह रोज इसी तरह दूर निकल जाता था और लौटते में रात हो जाती थी। पिकलू उछलता कूदता, झाड़ियों को फलांगता तेजी से अपने घर की ओर बढ़ता चला जा रहा था। अचानक उसके कदम इस तरह रुक गए कि जैसे किसी चलती हुई गाड़ी में ब्रेक लगा दिया हो। वह कोई अजीब सी आवाज थी जिसको सुनकर पिकलू के बढ़ते हुए कदम रुक गए थे। वह उस आवाज को ध्यान से सुनने की कोशिश करने लगा। जल्द ही वह उस आवाज को पहचान गया। वह किसी बच्चे की रोने की आवाज थी। इस भयानक जंगल में किसी बच्चे का क्या काम? पिकलू ने अपने आप से सवाल किया, लेकिन वह खुद को अपने ही सवाल का कोई जवाब ना दे सका। आखिर उसने तय किया कि चलकर देखना चाहिए कि बच्चा जंगल में कैसे आया, कौन है और क्यों रो रहा है। बच्चे की रोने की आवाज चारों तरफ से आती हुई लग रही थी। पिकलू यह तय नहीं कर पाया कि उसे किस दिशा में बढ़ना चाहिए, लेकिन जल्द ही उसके दिमाग में एक तरकीब आ गई। उसने ध्यान से सुना, बच्चे के रोने की आवाज हवा में साथ-साथ धीमी तेज हो रही थी। फिर उसने हवा का रुख देखा और उस दिशा में चल दिया जिधर से हवा चल रही थी। पिकलू की यह तरकीब कामयाब रही। जैसे जैसे वो आगे बढ़ता जा रहा था, वैसे वैसे बच्चे की रोने की आवाज तेज होती जा रही थी। चलते चलते पिकलू एक गुफा पिकलू ने गुफा के अंदर झांक कर देखा। अंदर पेट्रोमैक्स का प्रकाश फैला हुआ था। उस प्रकाश में पिकलू ने अंदर का मुआयना किया। वहां पांच आदमी इधर उधर बैठे किसी जानवर को भुना हुआ मांस नोच नोच कर खा रहे थे। पांचों सूरत से ही खतरनाक किस्म के बदमाश लग रहे थे। एक और दस बारह साल का लड़का पड़ा हुआ था। उसके हाथ बंधे हुए थे। वह लगातार रो रहा था। मुझे मेरे मम्मी डैडी के पास पहुंचा दो, लड़का गिड़गिड़ा कर कह रहा था। चुपचाप बैठ रहे छोकरे, एक बदमाश घुर्रा कर बोला। उसके चेहरे पर चाकू का एक गहरा घाव नजर आ रहा था। उसका नाम शेरा था।
नहीं, मैं डैडी के पास जाऊँगा, लड़का रोता हुआ बोला। जग्गी, जरा इस छोकरे का इसको, इसके बाप तक, बाप के पास तक पहुँचा दे, शेरा ने घुर्रा कर कहा। जग्गी नामक बदमाश उठा और लड़के की कमर में दो तीन ठोकरे मारते हुए बोला, छोकरे, हम तेरा अपहरण इसलिए करके लाए हैं ताकि तेरे अमीर बाप से तेरे बदले में एक लाख रुपए वसूल कर सकें। अगर तेरा बाप तुझसे मोहब्बत करता होगा तो हमारी मांग पूरी कर देगा, फिर हम तुझे उसके पास पहुँचा देंगे, वरना तेरे शरीर के छोटे छोटे टुकड़े करके यहीं जंगली जानवरों को खिला देंगे। उस बदमाश की बात सुनकर बच्चा और ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। पिकलू की आँखों में खून उतर आया। उसके दिल में आया कि वह बदमाशों पर टूट पड़े और बच्चे को उनकी पकड़ से आज़ाद करा ले, लेकिन उसने ऐसा किया नहीं, क्योंकि वह देख चुका था कि पाँचों बदमाश के पास रिवॉल्वर है। जरा भी गड़बड़ होने पर बच्चे को मार डालेंगे। उस समय तो पिकलू शांत रहा, लेकिन उसने तय कर लिया था कि इस बच्चे को बदमाशों की पकड़ से आज़ाद करा लेगा। पूरी रात गुजर गई, लेकिन पिकलू को मौका नहीं मिला कि वह बच्चे को आज़ाद करा सके। सुबह वह बदमाश नाश्ता करने लगे। उन्होंने बच्चे को भी नाश्ता दिया, लेकिन उसने नाश्ते को हाथ भी नहीं लगाया। वह बस यही कहता रहा, मुझे मेरी मम्मी डैडी के पास पहुँचा दो। नाश्ता करने के बाद शेरा अपने एक साथी को बोला कि दयाल, शहर चला जा और प्लान के मुताबिक छोकरे को, छोकरे के बाप को फोन कर दे ताकि वह लाख रुपए लेकर यहाँ आ जाए। ठीक है, दयाल ने उठते हुए कहा और फिर वह गुफा के बाहर निकल गया। पिकलू ने शेरा की बात सुन ली थी। उसने भी बच्चे को छुड़ाने का एक लंबा चौड़ा प्लान बना डाला और दयाल के पीछे शहर चल दिया। जहाँ पर जंगल खत्म होता था, वहीं पर झाड़ियों में एक जीप छुपी खड़ी रही थी। दयाल ने जीप को झाड़ियों से निकालकर शहर की ओर चल पड़ा। इस बीच पिकलू मौका पाकर जीप के पिछले भाग में चढ़ गया था। पिकलू ने यह काम इतनी सावधानी से किया था कि दयाल को उसकी हवा भी नहीं लगी। जीप शहर के विभिन्न सड़कों में को रोंदती हुई टेलीफोन बूथ के आगे सामने जा रुकी। दयाल जीप से उतरकर बूथ में दाखिल हो गया और फोन करने लगा। पिकलू ने अपने कान बूथ की तरफ लगा दिए ताकि दयाल की बातचीत सुन सके। दयाल फोन पर किसी से कह रहा था कि मिस्टर शर्मा, तुम्हें अपने बच्चे के लिए बहुत परेशान होना, वह हमारे पास ही है। अगर उसे जिंदा और सही सलामत हासिल करना चाहते हो तो आज शाम पाँच बजे तक एक लाख रुपए लेकर जंगल के पुराने खंडर में पहुँच जाओ। और हाँ, एक बात याद रखना, पुलिस को बीच में मत लाना, वरना तुम्हें बच्चे की लाश ही मिलेगी। अगर तुमने ईमानदारी से एक लाख रुपया हमारे हवाले कर दिए तो तुम्हारा लड़का सही सलामत तुम्हारे हवाले कर दिया जाएगा। इतना कहकर उसने फ़ोन रख दिया और बूथ के बाहर चला आया। पिकलू ने उसकी सारी बात सुन ली थी। अगले ही पल जीप एक और दौड़ चली जा रही थी। दस मिनट तक दौड़ने के बाद जीप एक स्थान पर रुक गई। वहाँ से कोई पचास पचपन कदम दूर एक शानदार बंगला था। दयाल जीप से उतरा। उसने बंगले पर एक नज़र डाली और जीप का बोनट उठाकर इंजन को देखना का बहाना किया। इंजन ठीक करने के बहाने वो साथ साथ दयाल तिरछी नज़रों से बंगले के गेट पर भी नज़र रख रहा था। सारा मामला पिकलू को समझ में आ गया। वह बंगला मिस्टर शर्मा का ही था। दयाल बंगले पर इसलिए नज़र रख रहा था कि ताकि अगर मिस्टर शर्मा पुलिस को खबर करें तो पता लग जाए। दयाल अब भी इंजन पर झुका इंजन देखने का बहाना कर रहा था। मौका अच्छा था। पिकलू जीप से उतर गया और दयाल की नज़र बचाकर बंगले की ओर चल दिया। मिस्टर शर्मा अपने ड्राइंग रूम में बड़ी बेचैनी से इधर उधर टहल रहे थे। उनकी पत्नी कमला सोफे पर बैठी लगातार रो रही थी। रोते रोते अचानक वह अपने पति से बोली, अगर मेरे बेटे राजू को कुछ हो गया तो मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी। आपको एक लाख रुपए प्यारा है या अपना बेटा राजू नहीं? ओफो, कमला तुम मेरी बात समझने की कोशिश क्यों नहीं करती? मिस्टर शर्मा झुंझुला कर बोले, मुझे भी राजू उतना ही प्यारा है जितना तुम्हें प्यारा है। मैं तुम्हें उसके लिए एक लाख रुपए तो क्या अपनी सारी दौलत अपहरणकर्ताओं को दे दूँगा। तो फिर अपहरणकर्ताओं की बात क्यों नहीं मान लेते? मत करिए पुलिस को खबर, कमला आँसू पोंछते हुए बोली। तुम समझती क्यों नहीं हो? अगर अपहरणकर्ताओं ने रुपए लेकर राजू को भी हमारे हवाले नहीं किया तो हम क्या करेंगे? ऐसे मौके पर पुलिस उनसे निपट लेगी। अपने पति की दलील सुनकर कमला कुछ न बोली। मिस्टर शर्मा फ़ोन की ओर बढ़े तो इस समय पिकलू अंदर आके कहता है कि ठहरिए, यह पुलिस को फ़ोन करने ही जा रहे थे कि एक आवाज़ उभरी।
मिस्टर शर्मा रुक गए और आवाज़ की दिशा में देखने लगे। आवाज़ दरवाजे की तरफ़ से आई थी। वहाँ एक खरगोश को खड़ा देखकर उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ। पुलिस को फ़ोन करके आप बहुत बड़ी गलती करने जा रहे हैं, पिकलू मिस्टर शर्मा की ओर बढ़ता हुआ बोला। बाहर अपहरणकर्ताओं का एक आदमी खड़ा हुआ है। अगर आपने पुलिस को फ़ोन किया तो पुलिस यहाँ आएगी और फिर आपके बेटे राजू की जान को खतरा पैदा हो जाएगा। फिर मैं क्या करूँ? मिस्टर शर्मा ने हाथ मलते हुए कहा। मैं बताता हूँ, पिकलू उनके पास पहुंचकर बोला और फिर वह मिस्टर शर्मा को अपना प्लान समझाने लगा। पिकलू का प्लान सुनकर शर्मा जी की आँखों में चमक आ गई, लेकिन अगले ही पल वह फिर उदास हो गए और बोले, अगर कुछ गड़बड़ हो गई तो? कोई गड़बड़ नहीं होगी, पिकलू उन्हें तसल्ली देता हुआ बोला, और अगर कोई गड़बड़ होगी भी तो आपके बेटे राजू की हिफाजत मैं करूँगा। ठीक है, जैसा तुम कहते हो वैसा ही करूँगा, शर्मा जी ने कहा। उसके बाद पिकलू बंगले के बाहर जाकर पुलिस हेडक्वार्टर्स की ओर चल दिया। ठीक पाँच बजे शर्मा जी एक लाख रुपए लेकर जंगल में पहुँच गए। बदमाश वहाँ उनका इंतज़ार कर रहे थे। रुपए लाए हो मिस्टर शर्मा? शेरा ने चिल्लाकर पूछा। हाँ लाया हूँ, शर्मा जी उसी तरफ़ चिल्लाकर बोले और उन्होंने नोटों से भरा ब्रीफकेस खोलकर ज़मीन पर रख दिया। शाबाश, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। अब ब्रीफकेस से दूर हट जाओ। मेरा बेटा कहाँ है? मिस्टर शर्मा ने पूछा। छोकरे को लाओ, शेरा ने पास खड़े जग्गी से कहा। जग्गी फ़ौरन वहाँ से चला गया और थोड़ी देर बाद गुफा से राजू को ले आया। देख लो, तुम्हारा लड़का सही सलामत है, शेरा बोला। अब तुम ब्रीफकेस से दूर हट जाओ और मैं लड़के को तुम्हारे पास भेज रहा हूँ। मजबूरन शर्मा जी को पीछे हटना पड़ा। शेरा ने राजू को छोड़ दिया। डैडी डैडी चिल्लाता हुआ राजू मिस्टर शर्मा के पास भागा। शेरा ब्रीफकेस की ओर झपटा। राजू अपने डैडी के पास पहुँच गया और शेरा नोटों का भरा ब्रीफकेस अपने साथियों के पास वापस ले आया।
एक झाड़ी में छुपा हुआ पिकलू यह सारा दृश्य देख रहा था। उसे उसी समय इनका इंतज़ार था। उसने अपहरणकर्ताओं को पकड़वाने के लिए वहाँ पुलिस का जाल फैला रखा था। उसका इशारा मिलते ही चारों ओर से पुलिस बाहर निकल आई। पुलिस को देखकर शेरा और उसके साथियों ने रिवॉल्वर निकालकर फायरिंग शुरू कर दी। चार बदमाश तो कुछ देर बाद गिरफ़्तार कर लिए गए, लेकिन शेरा तीन पुलिस वालों को घायल करके वहाँ से भाग गया। लेकिन वह ज़्यादा दूर भाग नहीं पाया, पिकलू उसे उस पर टूट पड़ गया था। शेरा के हाथ से रिवॉल्वर निकल गई, वह ब्रीफकेस लेकर ही भागा। पिकलू उस पर उछल उछल कर हमले करने लगा। कुछ ही देर बाद शेरा भी पकड़ में आ गया। पुलिस वाले भी वहाँ पहुँच गए और शेरा गिरफ़्तार कर लिया गया। बाद में जब शेरा को पता चला कि ब्रीफकेस में जो नोटों की गड्डियाँ रखी थी, वे सब नकली थी। गड्डियों के ऊपर जो नोट लगे थे, वे असली थे। इस तरह पिकलू के कारण अपहरणकर्ता सफल न हो सके। उन्हें पुलिस के हाथों गिरफ़्तार होना पड़ा और राजू सही सलामत अपनी मम्मी डैडी के पास पहुँच गया। तो दोस्तों, ये थी PIKLU AUR BACHE KE DUSHMAN की कहानी, चंदा मामा की जुबानी। अगर आपको ये चैनल पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और जुड़े रहिए अपने चैनल के साथ। आगे एक और नई कहानी के साथ मिलता हूँ फिर से। आपका चंदा मामा आपसे विदा लेता है। धन्यवाद। तब तक सब अपना ख्याल रखिएगा।